हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। NICED नर्स भर्ती 2022, जी हाँ दोस्तों, प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स की यहाँ पे वैकेंसी लेकर आ चुका हूँ। इसमें ANM, GNM, BSc nursing form को अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी दोस्तों इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलने वाली है। दोस्तों आप लोगों का जो इंटरव्यू होगा 21 मार्च 2022 को होने वाला है। इसमें बहुत सारे पोजीशन पर वैकेंसी निकाली गई है, जैसे प्रोजेक्ट टेक्निकल ऑफिसर की वैकेंसी है तो अलग-अलग यहाँ पे तीन नोटिफिकेशन एक साथ निकाली गई है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को कैसे फॉर्म को अप्लाई करना होगा, कहाँ पे इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू डेट की जानकारी क्या होगी, साथ ही योग्यता क्या है, जॉब लोकेशन क्या है, सैलरी कितनी मिलेगी, ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाले हैं। तो हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। चलिए दोस्तों आपको लेके चलते हैं सबसे पहले वेबसाइट पर। आप लोग यहाँ पे देखिए, यह है दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हो, आईसीएमआर राष्ट्रीय कॉलरा और आंत्र रोग संस्थान से दोस्तों यह भर्ती निकाली गई है। राष्ट्रीय कॉलरा और आंत्र रोग संस्थान, स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार के अंडर में संविदा पर दोस्तों यह भर्ती निकाली गई है। तो यहाँ पे नोटिफिकेशंस का ऑप्शन शो कर रहा है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो प्लेसमेंट्स का यहाँ पे ऑप्शन दोस्तों शो कर रहा है, आप लोग देख सकते हो। प्लेसमेंट वाले ऑप्शन पे जाके क्लिक करना है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे दोस्तों क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकती हो। नीचे आओगे तो यहाँ पे आप लोग देखिए 9 मार्च 2022 को एक नोटिफिकेशन निकाला गया है प्रोजेक्ट टेक्निकल ऑफिसर का। इसमें आप लोग 9 अप्रैल 2022 तक फॉर्म को अप्लाई करोगे। व्यू डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकती हो। नंबर टू देखिए, हेपेटाइटिस सी की यहाँ पे वैकेंसी है, इसका वॉक इन इंटरव्यू होगा 4 मार्च 2022 को जो है नोटिफिकेशन निकाला गया है। व्यू डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना। नीचे डेट ऑफ इंटरव्यू की जानकारी है, 25 मार्च 2022 को सुबह 10 बजे हेपेटाइटिस सी का इंटरव्यू यहाँ पे होने वाला है। नंबर थर्ड देखिए, प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स की यहाँ पे वैकेंसी है, जिसमें 4 मार्च 2022 को जो है नोटिफिकेशन निकाला गया है और 21 मार्च को इंटरव्यू होगा। व्यू डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स एंडम के नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकती हो। इसके बाद दोस्तों नीचे आओगे तो यहाँ पर भी आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगी साइंटिफिक ई के लिए। और इसके बाद दोस्तों आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे देखिए वॉक इन इंटरव्यू 2 मार्च को नोटिफिकेशन निकाला गया है। तो बहुत सारे यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाले गए हैं, अलग अलग नोटिफिकेशन, 4 से 5 नोटिफिकेशन जो है निकाले गए हैं। तो आप लोग एक बार चेक कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स के लिए, जिसमें आप लोग देखिए नोटिफिकेशन नंबर 1 4 मार्च 2022 को राष्ट्रीय कॉलरा और आंत्र रोग संस्थान की तरफ से यह भर्ती निकाली गई है। वॉक इन इंटरव्यू के बेस पर दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा। प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स के लिए दो वैकेंसी है, दोनों दोस्तों यूआर कैटेगरी में है, जनरल कैटेगरी में है। और यह दोस्तों प्रोजेक्ट के बेस पर संविदा पर भर्ती निकाली गई है, जिसका नाम दिया गया है इंस्पायर सेकेंड। इंस्पायर सेकेंड संविदा पर यह भर्ती रिलीज कर दी गई है। और प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स में देखिए सबसे अच्छी बात, जीएनएम जो है अप्लाई करेंगे, एएनएम अप्लाई करेंगे, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, जी हाँ, तो आप लोग अप्लाई करोगे। जीएनएम के लिए अगर आपके पास जीएनएम का रखे हो, आपने एएनएम का रखा है, एक्सपीरियंस नहीं है, फिर भी फॉर्म को अप्लाई कर दो। लेकिन अगर आपके पास से दो महीने का, तीन महीने का, छः महीने का एक्सपीरियंस है तो आप लोग जरूर फॉर्म को अप्लाई करिए। इसके अलावा जो Bsc Nursing का रखे हैं, बिना एक्सपीरियंस का अप्लाई कर सकते हैं, Bsc Nursing को प्रेफरेंस दिया जाएगा। बाकी GNM, ANM, Bsc Nursing तीनों जो है इस फॉर्म को प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स में अप्लाई करोगे। इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी मिलने वाली है। सैलरी काफ़ी अच्छी है। एज की बात करें तो थर्टी ईयर्स रखी गई है। एज क्राइटेरिया में छूट नहीं मिलेगी क्योंकि जनरल में वैकेंसी है। हाँ, S C, S T, O B C form को फिल करेंगे, लेकिन एज क्राइटेरिया में दोस्तों आप लोगों को छूट यहाँ पे नहीं दी जाएगी। बाकी नीचे आओगे तो इक्कीस मार्च 2022 को सुबह दस बजे आपको रिपोर्टिंग करना है। रजिस्ट्रेशन होगा, वहाँ पे स्क्रीनिंग होगा। फिर आपका दोस्तों इक्कीस मार्च को सुबह ग्यारह बजे इंटरव्यू यहाँ पे होने वाला है। कहाँ पे होगा तो दोस्तों बता दें, National Institute of Cholera and Enteric Disease NICED second building within ID and BG hospital campus, Beliaghata, Kolkata, pin code seven triple zero one zero. ये दोस्तों पूरा एड्रेस है। यहाँ पे आप लोगों का वॉक इन इंटरव्यू होगा। तो बहुत सारे कमेंट्स आएंगे, सर इंटरव्यू कहाँ पे होगा? तो प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स की जो वैकेंसी है जिसमें एएनएम भी अप्लाई करेंगे, इक्कीस मार्च को सुबह ग्यारह बजे आपका इंटरव्यू होगा। कोलकाता पश्चिम बंगाल में दोस्तों आपका इंटरव्यू होगा। यहाँ पे पूरा एड्रेस दिया गया है, पिन कोड भी दिया गया है। इसे आप लोग क्या करिए, कॉपी करने के बाद देखिए, कॉपी करने के बाद जो है गूगल पर सर्च कर सकते हो, एड्रेस आपको मिल जाएगा। बाकी हमने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है। नीचे एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है दोस्तों, इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। एप्लीकेशन फॉर्म देख सकते हो, प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स आईसीएमआर के तहत वैकेंसी है। फोटो यहाँ पे आपको चस्पा करना है, फोटो यहाँ पे आपको चिपका कर जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसकी डिटेल्स यहाँ पे फिल करनी है। अपना नेम यहाँ पे फिल करना है, date of birth, father name यहाँ पे फिल करना है और कैटेगरी आपको चूज करना है। जेंडर आप लोग अपना चूज कर लो, मेल और फीमेल दोनों लोग अप्लाई करेंगे, मेल और फीमेल दोनों लोग यहाँ पे फॉर्म को दोस्तों अप्लाई करेंगे। बाकी नीचे एजुकेशन क्वालिफिकेशन को आपको फिल करना है, ईमेल एंड मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको देना है और वर्क एक्सपीरियंस है उसे आप लोग जरूर फिल करिए अगर है, नहीं तो कोई बात नहीं। डेट यहाँ पे आपको देना है और यहाँ पे अपना सिग्नेचर करने के बाद दोस्तों जाना है इक्कीस मार्च को सुबह दस बजे आपको इस फॉर्म को फिल करके जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ फोटोकॉपी भी आपको लेके जाना है और फिर आपका ग्यारह बजे इंटरव्यू होगा।
और इसके बेस पर ही दोस्तों आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो संविदा पर भर्ती है, अच्छी वैकेंसी है, मात्र दो ही वैकेंसी है, इसमें सभी लोग अप्लाई करेंगे। सैलरी काफ़ी अच्छी है, एज क्राइटेरिया थर्टी ईयर्स रखी गई है, संविदा पर वैकेंसी है, वॉक इन इंटरव्यू के बेस पर सिलेक्शन होगा। बाकी यहाँ पे आप लोग चेक कर लेना। चलिए दूसरा नोटिफिकेशन देखिए। देखिए वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके जरूर से जरूर नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना। बाकी दूसरा नोटिफिकेशन आप लोग देखिए चार मार्च को रिलीज किया गया है। प्रोजेक्ट सीनियर रिसर्च फेलो की यहाँ पे एक वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है, पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। लाइफ साइंस में अगर आपने जो है लाइफ साइंसेज में लाइफ साइंसेज में अगर आपने एमएससी कर रखा है तो आप लोग फॉर्म को फिल करोगे। थर्टी फाइव ईयर्स एज क्राइटेरिया यहाँ पे रखी गई है और इसका इंटरव्यू दोस्तों इक्कीस मार्च को ही होगा। और इसके बाद दोस्तों नीचे आओगे तो देखिए आपको बता दें आपको बता दें तीसरा नोटिफिकेशन तीसरा नोटिफिकेशन दोस्तों प्रोजेक्ट टेक्निकल ऑफिसर की यहाँ पे निकाली गई है। एक ही वैकेंसी है, यूआर कैटेगरी में है और इसमें जो है एमएससी कर रखे हो मेडिकल बायोलॉजी में या माइक्रोबायोलॉजी में या बायोटेक्नोलॉजी में और टू इयर्स का एक्सपीरियंस है तो आप लोग प्रोजेक्ट टेक्निकल ऑफिसर में अप्लाई करोगे। पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी मिलने वाली है। सिक्सटी ईयर्स यहाँ पे एज क्राइटेरिया रखी गई है। प्रोजेक्ट टेक्निकल ऑफिसर का इंटरव्यू क्या इंटरव्यू की बात करें तो अभी दोस्तों इंटरव्यू की जानकारी यहाँ पे देखिए, नोटिफिकेशन को एक बार देख लो। इंटरव्यू की जानकारी अभी नहीं दी गई है। प्रोजेक्ट टेक्निकल ऑफिसर को ऑफलाइन फॉर्म फिल करना है 9 अप्रैल 2022 तक। 9 अप्रैल तक फॉर्म फिल करोगे फिर आपका दोस्तों अप्रैल में ही इंटरव्यू होगा, लेकिन इंटरव्यू की जानकारी अभी नहीं दी गई है। बाकी प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स और एनएम का जो है यहाँ पे दोस्तों इंटरव्यू की जानकारी दी गई है। साथ ही जो यहाँ पे दोस्तों रिसर्च की यहाँ पे वैकेंसी है उसका भी दोस्तों इंटरव्यू की जानकारी दी गई है। बाद में जो है टेक्निकल ऑफिसर की जानकारी दी जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।